हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने हेल्थ टिप्स चैनल में। दोस्तों, आज मैं आप सबके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूं। वीडियो शुरू करने से पहले 1000 सब्सक्राइब के टारगेट को पूरा करें। आज मैं आपको बताने वाला हूं, अगर कर लिया ये काम तो भूल जाओगे। डायबिटीज का नाम आज की डेट में डायबिटीज ऐसी लगभग बहुत सारे लोग परेशान हैं और इससे छुटकारा पाने के लिए तरह तरह की दवाइयां भी खा रहे हैं। लेकिन आज मैं आपको बताने वाली हूं एक ऐसा नुस्खा जिसके इस्तेमाल से आप बहुत जल्द अपने डायबिटीज को खत्म कर देंगे। दोस्तों, पहले के जमाने में 60 से 65 वर्ष के लोगों को डायबिटीज होता था, लेकिन अब युवाओं और बच्चों को भी डायबिटीज का सामना करना पड़ रहा है। ये हमारे सही से खान पान नहीं करने की वजह से होता है। दोस्तों, डायबिटीज दो तरह के लोगों को होता है। पहला, जो पौष्टिक आहार नहीं खाते, जिसकी वजह से उनके शरीर में पोषक तत्व नहीं पहुंच पाता और इसकी वजह से उनके शरीर में इंसुलिन की मात्रा कम हो जाती है, जिसकी वजह से उन्हें डायबिटीज का सामना करना पड़ता है और इसके लिए उन्हें बाहर ऐसी इंसुलिन लेना पड़ता है। और दूसरा, मोटापे के कारण अगर आप ज्यादा मोटे हैं या फिर आप ज्यादा फास्ट फूड खाते हैं तो इससे आपको डायबिटीज की समस्या हो सकती है। लेकिन अगर आप मोटे हैं और आपको डायबिटीज है तो आप पतले हो कि अपने डायबिटीज को जल्द खत्म भी कर सकते हैं। दोस्तों, डायबिटीज में आपको क्या खाना चाहिए क्या नहीं, इसका जरूर ध्यान रखें। अगर आप सही ऐसी खाने पीने पर ध्यान देंगे तो आप डायबिटीज को बिना दवा के भी खत्म कर सकते हैं। अगर डायबिटीज के लोगों को रोजाना शाकाहारी और कम कोलेस्ट्रॉल वाला खाना दिया जाए तो इससे वो अपने डायबिटीज लेवल को बहुत जल्द कम कर सकते हैं और डायबिटीज को हमेशा के लिए खत्म कर सकते हैं। दोस्तों, कम फैट वाला खाना खाने से उन्हें बहुत ही फायदा होता है, इसलिए डायबिटीज के पेशेंट को हमेशा कम फैट वाला खाना खाना चाहिए। इससे उनके शरीर में तंदुरुस्ती बनी रहती है और साथ ही डायबिटीज का लेवल भी कम होता जाता है। खाने को हमेशा चबा चबा कर खाना चाहिए। अगर आप अच्छी तरह खाने को चबाकर खाएंगे तो इससे खाने में मौजूद प्रोटीन और मिनरल्स आपके शरीर में अच्छी तरह प्रवेश कर पाएंगे, जिससे आप बहुत जल्द डायबिटीज के साथ साथ बहुत सारी समस्याओं से भी छुटकारा पाएंगे। दोस्तों, अपने डेली डाइट में फल, हरी सब्जी, दूध और दूध से बना पदार्थ, अनाज, इन सबको शामिल करें। ऐसा करने से आप बहुत जल्द डायबिटीज से छुटकारा पाएंगे। यह आपके शरीर में प्रचुर मात्रा में प्रोटीन और मिनरल्स बढ़ा देता है और साथ ही यह आपके शरीर में इंसुलिन को बढ़ाता है, जिसकी वजह से diabetes level, blood sugar level कम हो जाता है और आप बहुत जल्द डायबिटीज से छुटकारा पाते हैं। दोस्तों, अगर आप चाय कॉफी के शौकीन हैं तो इसे जल्द से जल्द और कम से कम करें। अगर आप इसका इस्तेमाल न की मात्रा में करते हैं तो इसके लिए आपको बहुत ही फायदेमंद रिजल्ट मिलता है। डायबिटीज के पेशेंट को मिठाइयाँ, डब्बा बंद फल, पेस्ट्री नहीं खाना चाहिए।
इसमें प्रचुर मात्रा में कैलोरीज होती है जो आपके शरीर में फैट को बढ़ा देता है और साथ ही आपके इंसुलिन के लेवल को भी कम कर देता है, जिसकी वजह से आपको डायबिटीज का सामना करना पड़ डी है। दोस्तों, टमाटर, ककड़ी, प्याज, लहसुन को अपने डेली डाइट में जरूर इस्तेमाल करें। ऐसा करने से आप बहुत जल्द डायबिटीज को कम कर सकते हैं और ये आपके शरीर में प्रचुर मात्रा में प्रोटीन्स, मिनरल्स देता है, जिसकी वजह से आप बहुत जल्द अपने शरीर में इंसुलिन को बढ़ा सकते हैं और डायबिटीज की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, डायबिटीज के लिए करेला बहुत ही अच्छा उपाय है। अगर आप करेले का इस्तेमाल करते हैं तो इससे आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है। ये आपके डायबिटीज को बहुत जल्द खत्म कर देता है। आप इसके लिए करेले का जूस या फिर करेले की सब्जी का इस्तेमाल कर सकते हैं और इससे आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलता है। इसके साथ साथ आपको व्यायाम करना चाहिए। अगर आप रोजाना नियमित रूप से व्यायाम करते हैं तो इससे आप अपने डायबिटीज को बहुत जल्द खत्म कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी हमारी वीडियो। अगर कर लिया ये काम तो भूल जाओगे डायबिटीज का नाम। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी और आप इन सब तरीकों को करके अपने डायबिटीज को जल्द से जल्द खत्म करेंगे। अगर आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करें, कमेंट करें और दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। हम फिर मिलेंगे अगली वीडियो में।